नमस्का दोस्तों आप सभी का New Ovaltech में स्वागते दोस्तों आंगनवाडी में Bumper भरती का Notification जारी हो चुका है जिहां दोस्तों आंगनवाडी में Supervisor के पदों के लिए Bumper भरती आ चुकी है सबसे पहले में आपको इसका Official Notification दिखाना चाहता हूं जिससे आप सभी को यकीन हो हो चुके हैं और सबसे अच्छी बात यह है आंगनवड़ी की इस भरती लिए कि यहां पर कोई भी आपकी परिक्षा नहीं होगी बिल्कुल भी वीडियो को मत छोड़ेगा, आगे पीछे बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि आपको पूरी भर्ती की जानकारी इस पेशली में देने वाला हूँ, और आप सभी से निवेदन है, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ उनको भी जानकारी भर्ती की और वो भी आविदन कर सके, और इसी प्रकार आंगनवाडी की भर्ती की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चेलन को सब्सक्राइब कर ले, और साथी साथ घंटे का बेल आइकन जरू दबा दीजेगा, और दोस्तों आगनवाडी की इस बंपर भर्ती की पूरी जानकारी के लिए गूगल में सर्च करे, www.tipswaralbuzz.xyz जैसे आप गूगल में सर्च करेंगे, आप हमारी ओफिशल वापसाइट पर आ जाएंगी, यहाँ पर आप जाकरके इस भर्ती की पूरी जानकारी ले सकते हैं, साथ इसाथ आवेदन भी का सकते हैं, और दोस्तों आपको बता दे, आगनवाडी की काफी सारी बंपर भर्तियों की जानकारी आपको हमारी वापसाइट पर देखने को मिलती है, तो आप यहाँ पर जाकर के उन भर्तियों की जानकारी भी ले सकते हैं और आविदन भी का सकते हैं तो सबसे पहले हम हमारी ओफिशल वापसाइट पर आ चुके हैं और यहाँ पर मैं आपको बता दू ICDS बिहार आंगनवारी रिकुर्मेंट ICDS की तरफ से यह विकेंसी निकाली जारी है आंगनवारी की ठीक है और आंगनवारी लेडी सूपरवाइजर की पदो पर यह भरती देखने को मिढ रही है 3034 यहाँ पर विकेंसी देखने को मिढ रही है और आविदन जो है इसके ओनलाइन शुरू हो चुके हैं और आंगनवारी की यह जो भरती निकाली जारी है दोस्तों गॉवर्मेंट जोब है जियां सरकारी नोकरी है परमानेट जोब है और आपको बता दें सेलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो यहाँ पर मेरिट लिस्ट के आदर पर सबसे पहले आपका सेलेक्शन होगा उसके बाद आपका डोकुमेंट वेरिफिकेशन होगा मेरिट लिस्ट का मतलब कि अगर आपकी मार्शिट में सबसे जादा नंबर आयोंगे तो आपको सबसे पहले नोकरी मिलने के चांस होंगे, ठीके, उसके बाद यहां पर document verification होगा, age limit, उम्र सीमा यहां पर है 21 से 45 साल, अगर आप उम्र सीमा आपकी 21 से 45 साल है, तो आप आविदन कर सकती है, इस भरती के लिए आंगनवाडी supervisor की इस भरती के लिए सिर्फ महिला किनसी के लिए आविदन नहीं कर सकते हैं, ठीके, और यहां पर qualification की बात करते हैं, तो graduate, यहां अगर आप किसी भी subject में graduate है, arts, commerce, bsc, b.tech किसी भी subject में तो आप आविदन कर सकते हैं, ठीके, आविदन करने का पूरा प्रोसेस यहां पर बताये गया है, online आविदन शुरू हो किसेगा ताकि आपका समय और पैसा बरबाद होने से बच जाएं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक किसेगा, शेर किसेगा, इसी पर का सरकारी नोगरी खबर बाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और गंटिगा पैल आइकन दबाए, जेहीं जे कि आपको ये खगए, जेहीं जेहां जेती किसे दुटविड़ायई